स्वागत है आपका EBSP के यूट्यूब चैनल में दोस्तों CA इंस्ट्रिचूट ने ICAI ने नॉम्बर 2000, नॉम्बर 2019 में जो एक्जाम होने वाला है चाहे वो CA, Inter, New Syllabus, New Course या फिर CA, IPCC, Old Course के स्टुडेंट है उनके लिए जो भी amendments है applicable वो announce कर दिया है इस वीडियो को अंद तक देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि क्या-क्या amendments आने वाले हैं कौन-कौन से resource है officially CA Institute के त्वारा जो CA Intermediate या CA IPCC नॉम्बर 2019 के लिए relevant है हमारा जो website है वहाँ पे मैं ले चलूँगा वहाँ से आप क्या gain कर सकते हैं नॉम्बर 2019 टर्म के लिए यह सारी बात ही जो है वो इस वीडियो में आपको जनकारी मिलने वाली है इसे पहले कि मैं वीडियो स्टार्ट करूँ एक बात आपको जनकारी में दे दूँ कि जो CA Old Course के student है उन लोगों के लिए लास्ट टर्म क्या है नॉम्बर 2019 और में 2020 पता होना चीए यह दो टर्म आपके पास है अगर आप नॉम्बर 2019 में नुउ कोर्स में एपियर करना चाहते हैं तो 27 अगस्त तक आप अपने आपको कन्वर्ट करा लीजिएगा नुउ कोर्स में तभी आप eligible होगी नॉम्बर 2019 के लिए और कहां करना पड़ेगा SSP पोर्टल पर ठीक है वहां से आप कन्वर्ट करा सकते हैं चलिए मैं विसिट करता हूँ official announcement के वहाँ पे c institute का official website है वहाँ पे और आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या amendment जो है यह आपका announcement है 22 July 2019 देख सकते हैं आप intermediate IPC यानी IPCC old course के लिए यह announcement में जब आप यहाँ पे click किजेगा तो PDF format में आपको जो download होगा यहाँ पे देख सकते हैं कि 19 page का यह amendments जो है वो सी यह IPCC के लिए relevant है कौन-कौन से topic exclude किये हैं, कौन-कौन से topic include किये गये हैं प्लस जो number 2019 में आपका RTP issue होने वाला है number 2019 exam के लिए वो भी आप जरूर से जरूर download कर लिजेगा मैं बताऊंगा अभी इसी वीडियो में कि कैसे आपको download करना है यह तो 19 page का है CA IPCC वालों के लिए और चलिए देखते हैं CA intermediate जो new course वाले हैं उनके लिए क्या announcement है यह रहा CA intermediate label new course के लिए यह भी 22 July को ही announcement आया है कि कौन-कौन से accounting standards, standards on auditing, guidance notes, legislative amendments जो है वो applicable है November 2019 term के लिए इस पे जब आप click किजेगा तो एक PDF खुलेगा 19 नहीं 18 page का ठीक है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी कि paper wise जो है वो कौन-कौन से topic जो है वो applicable है कौन-कौन से topic जो है वो exclude कर दिए गया है इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ एक बहुत ही important सूचना आप लोग के लिए अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को subscribe कर लिजेगा और दूसरी बात अगर आप November 2019 में एपियर करने वाले हैं और Companies Act का e-book चाहिए या GST Act का e-book चाहिए अप टू 30th April 2019 जो के relevant होगा November 2019 exam के लिए तो आप वीडियो के नीचे description में दिये हुए link पे आप click करके टाप कर सकते हैं GST Act और Companies Act amended for November 2019 examination उसके बाद आएए देखते हैं मैंने एक playlist त्यार किया है जो November 2019 में जो relevant announcement है CN Institute के दौरा उसको मैंने एक अठा किया है और playlist त्यार किया है वो आपको दिखाना चाहूंगा यह आपका playlist है जहाँ पे latest अभी जो वीडियो add हुआ है वो है last date for conversion from CA final old और CA intermediate old to new course वो आज ही के date में वो announcement हुआ है वो आप पा जाएगा ठीक है November 2019 के लिए company accounts को revise किया गया है वो आप पा जाएगा और बहुत सारे recently जो भी announcement आते हैं November 2019 के लिए इस playlist में आपको धिरी धिरी जो है मैं add करता जाओंगा ठीक है अगर आप इस channel पे नहे है तो आप subscribe कर लिजे ताकि जो ही नया मैं video upload करूँ सबसे पहले notification आपके पास चला जाए ठीक है यह totally free of cost है कोई किसी को payment करने की क्या होशकता नहीं है और एक relevant चीज मैं आपको दिखाना चाहूंगा जो हमारा website है official AUBSP.com वहाँ से आप क्या प्राप्त कर सकते हैं यह रहा हमारा official website AUBSP.com जहाँ पे tag है आपका CA Intermediate Notes यहाँ पे आपको मिल जाएगा suggested answer, past year का question papers जो मिल जाएगा उसका कैसे आप online exam submit करोगे वो exam का जो date है वो virtual coaching classes जो है CA Institute के द्वारा वो उसके बाद students का journal, articles, उसका status, certificate of service, correction window के बारे में admit card, rank holders, result और toll free numbers CA Institute के द्वारा ऐसे बहुत सारे जो relevant notes है वो आपको मिल जाएगा, जो relevant news है वो आपको मिल जाएगा यह हमारा official website जरूर से जरूर visit कीजेगा इस video से related कोई भी आपका opinion हो, feedback हो, वो भी हमें comment के थूर नीचे जरूर से जरूर बताइएगा कि क्या यह video आपके लिए beneficial था या नहीं था ठीक है तो इस channel को subscribe कीजिए अपने दोस्तों के इस video को share कीजिए ताकि जो number term में appear करने वाले हैं उनके लिए कुछ benefit मिल जाए तो आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद आपकू और खन्यवार्ण